Hello friends, welcome back to your channel the secret of investing. अगर आप लोग इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, इस चैनल में आपको बताया जाता है हर वो स्टॉक के बारे में जो आगे चल के आपको अच्छी से अच्छी वेल्थ क्रिएट करा के दे सकते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे siemens stock के बारे में, ये कहाँ तक जा सकता है। ये लगभग 52 वीक नियर हाई ऑलरेडी पहुँच चुका है। इस स्टॉक के फंडामेंटल्स क्या बोलते हैं, एनालिस्ट की राय क्या है, हर चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो आप लोग बने रहें और देखें वीडियो को लास्ट तक। यहाँ पे आ गए हैं siemens की प्रोफाइल के ऊपर, तो आप लोग देखेंगे कि आज का प्राइस चल रहा है लगभग 1995 रुपीज़ का, और आज इसने हाई लगाया था, सॉरी डेली चार्ट नहीं था ये, आज इसका हाई था लगभग 2064 रुपीज़ का। इसने लास्ट डे ही लगभग इक्कीस सौ रुपये का 52 वीक हाई को टच किया था, और आज इसमें हल्की सी गिरावट आई है क्योंकि मार्केट भी आज थोड़ी सी डाउनफॉल दिखा रहा था। तो अगर हम लोग बात करें इसके वीकली रिटर्न की, तो आप लोग देखेंगे लगभग सात परसेंट के रिटर्न इसने प्रोवाइड कराए हैं वन वीक में। बात करेंगे अगर मंथली रिटर्न की, देखेंगे थर्टीन परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं इसने वन मंथ में, और ईयर में तो हंड्रेड परसेंट के प्रोवाइड कराए हैं, लगभग ninety point nine nine percent के रिटर्न इसने दे दिए हैं, लगभग आपका पैसे को दो गुना कर दिया है। अगर हम लोग बात करें इस कंपनी के मार्केट कैप की, लगभग 71,359 करोड़ का मार्केट कैप है और ये ऑलरेडी 52 वीक हाई को टच कर रहा है। तो ऐसे में इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए, ये स्टॉक को होल्ड करना चाहिए या फिर बाय करना चाहिए या फिर सेल कर देना चाहिए। बात करेंगे हर चीज़ की, फोरकास्ट में जाएंगे और देखेंगे लगभग 21 एनालिस्ट की राय यहाँ पे डली हुई है और केवल 33% एनालिस्ट ही बोलते हैं कि इसको इस टाइम पे बाय करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही हाई वैल्यूएशन पे आ चुका है स्टॉक। यहाँ पे हाई करना थोड़ा रिस्की हो जाएगा, और अगर आपको इसको बाय करना है तो आप लोग ज़रूर थोड़ा वेट कर सकते हैं, इस स्टॉक को थोड़ा गिरने दें उसके बाद ही बाय करें, क्योंकि अगर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे केवल और केवल 11% के रिटर्न की बात हो रही है 2022 तक, तो ये कोई ज़्यादा बड़ा रिटर्न नहीं होता है। तो इसके चक्कर में आप अपना बड़ा अमाउंट इसमें नहीं फंसा सकते हैं। इस वजह से आप अभी थोड़ी देर वेट कर सकते हैं थोड़े दिनों तक, ताकि ये स्टॉक गिरे या फिर तब बाय कीजिएगा। तो अगर हम लोग बात करें इसके प्रॉफिट की, तो आप लोग देखेंगे कि इसने 2007 में लगभग 693 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया करती थी ये कंपनी। फिर 2010 या 2011 में इसका प्रॉफिट बढ़ा, 2011 में 868 का प्रॉफिट जनरेट करने लगी। 2016 में इसने मोस्ट प्रॉफिट जनरेट करके दिखाया था इन्वेस्टर्स को लगभग 3000 करोड़ रुपीस का। लेकिन वापस से इसका डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया और ये वापस से कंपनी अपने बैक टू स्मॉल रिटर्न्स में आ गई और यहाँ पे देखिए इस टाइम इसने केवल और केवल प्रॉफिट जनरेट करके दिया है 958 करोड़ का। तो ये कंपनी ऐसा नहीं है कि लगातार प्रीवियस ईयर से आपको अच्छे से अच्छा प्रॉफिट जनरेट करके दिखा रही हो। अगर हम लोग CAGR में भी रिटर्न के देखेंगे तो केवल 9% की CAGR है पास्ट टेन ईयर से। पास्ट फाइव ईयर की CAGR देखेंगे तो केवल और केवल बारह परसेंट की है। इस स्टॉक से भी बहुत से अच्छे स्टॉक्स हैं जो अभी मार्केट में हैं और आगे चल के आपको आने वाले टाइम में अच्छे से अच्छे रिटर्न प्रोवाइड करा के देंगे। मैंने इस चैनल में आपको ऑलरेडी बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे बताए हैं जो कि आपको अच्छी वेल्थ क्रिएट करा के दे सकते हैं, तो आप उनमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको इस स्टॉक को बाय करना ही है तो आप थोड़े दिन वेट कर सकते हैं ताकि स्टॉक थोड़ा डाउनफॉल दिखाए, उसके बाद आप लोग इसमें एंट्री ज़रूर ले सकते हैं। बात करेंगे प्रमोटर की होल्डिंग की, तो आप लोग देखेंगे कि लगभग 75% की प्रमोटर की होल्डिंग है यहाँ पे। एफ I I hold करते हैं इसमें 4.37% और डी I I's थोड़ा ज़्यादा होल्ड करते हैं, लगभग 10.58% की होल्डिंग है इस स्टॉक में उनकी। अगर हम लोग स्टॉक की स्ट्रेंथ के बारे में बात करेंगे तो आप लोग देखेंगे लगभग क्वार्टर इसने रिसेंट जो रिजल्ट दिए हैं बहुत ही शानदार रिजल्ट दिए हैं। इस वजह से इस कंपनी ने इस साल लगभग 100% की रिटर्न भी प्रोवाइड करा के दिए हैं। कंपनी के ऊपर कोई भी डेप्थ नहीं है, ये भी एक अच्छी बात है इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। बुक वैल्यू लास्ट ईयर से इंक्रीज़ कर रही है, ये अच्छे परफॉर्म कर रही है। कंपनी के ऊपर कोई भी प्लेज नहीं है, एफ I I अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, ये लगभग 52 वीक नियर हाइस में है। ये सब थोड़ा इंडिकेट करते हैं इस स्टॉक को कि अभी भी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। और अभी इसने देखेंगे कि यहाँ पे शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म के लिए इसका टारगेट लगभग 2200 का दिया जा रहा है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपको इसी तरीके से और वीडियो चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस वीडियो में कोई भी दिक्कत या परेशानी की समझ में आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you to all.